हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं मनोविकार सेक्स रोख सम्मोहन व्यसनमुक की तग्य हूँ आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ एक ऐसी मानसीक भीमारी जिसको बोलते है साइकलो थाइमिया है कि on the cycle time हम पना कि कोई वहाइसी भीमारी की जो 2 साल तक चल रही है और जिसमें एक तो मूड जो है वो थोड़ा डावन है इतना डावन नहीं कि उसको डिप्रेशन कहां जा से खुलेज डेपरेशं मरken इमने कीज़गा थौरा सायब इसको पूरा पागलों आप उसको मैनिके यह पुणा डिप्रेस्ट नहीं है गार्ग साइकल यासा डिप्रेशन ठोडा साब फोड़ा साफ तो यह लोग कछलि बंध तो यह को कहने- याथा को है गर्स अतो तो जब डाउन क्रादा है तो फिर छणावनरी मुड रहेंगा एक भी आपक थे एक अधिर शृक्ते काम इन बराबर नहीं हो रहें इसको क्या है तो उसमें चिर्चड़ापन है ज्यादा बाते करना लोगों से मिलना जुलना कुछ तभी नए सवदे करना उतना नहीं है ऐसा लोगों को लगता है कि थोड़ा सा गड़बड है थोड़ी घड़बड लगती है मगर इतनी नहीं कि उसको डॉक्टर के तरफ लेकर जा सके तो वो उसको बोलते हाय साइड और लो साइड हाय साइड और लो साइड और बीच में कभी-कभी यह नॉर्मल भी रहते हैं तो ऐसी बिमारी दो साल तक चली टू इयर्स कंटिनियूस लेलग लगतली तो इसको साइकल्ओ थैमिया करके इसको नाम है जुकि यह लोग उतने बिमार नहीए यह उतने olması करने वाले नहीं हैं यह फैमिली मेंबर को साइक्लोथैमिय है कुछ तो भी है पकड नहीं पारे मर कुछ तो भी है तो उनको उनके फैमिली मेंबर को जरूए वीडियो शेयर कीजिएगा ताकि हम उनका इलाज कर सकें क्यूंकि उसके लिए इसा साइको थरेपी है कॉगनिटिव भीविर थरेपी है रैशनल इमोटिव थरेपी आरी बीटी है सी बीटी है साइको थरेपी है दवाईया है तो इनसे मतलब उसका हम इलाज करते हैं तो उनका नार्मल जीवन वह जी सकेंगे वह यह लोग खुद भी आ सकते हैं इलाज करने के लिए ऐसाने कि उनको किसने जबर्रस्ति लाना चीए करके यह कभी-कभी फिर हाइदी टाइड रही हाइमूट रहा तो उसमें फिर शराप के शिकार बन जाते बैसन करना चालू कर देते या बहुत ज्यादा डिप्रेशन हो गया दो कभी-कभी उसमें स्यूसेड भी कर लेंगे तो जरूर यह आप वीडियो लोगों को शेर करो आपके वाटसेप ग्रूप के पर शेर करो फेस्बूक के पर शेर करो और सब्सक्राइब करो थैंक्यू बेरी मुच्छ